NET हमने static net और dynamic net देख लिए है network address translation जिससे हम private IP को public ip में convert करते है static net में हमने manually mapping की दे जितने भी हमारी private ip थी उन्हें public ip पर academic net मेंhe net का इस पूल बनाया था और उस पूल के उपर हमने अपने private behई इस को map कर दिया था लेकिन real scenario में अगर हम देखें तो हमारे पास इतनी public IP purchase करने का वो नहीं होता क्योंकि हम इतना cost नहीं लगाना चाहते तो हम क्या चाहते हैं कि मानले जितनी भी public IP हमारे पास है मानलो दो ही IP है मेरे पास अंडर में 100 सिस्टम या 50 सिस्टम चल रहा है तो मैं चाहते हूँ कि वो सारे के सारे सिस्टम इन्हीं दो IP से public में communicate करें तो उस condition में हम use करते हैं net overload net overload का मतलब क्या है कि मेरे पास दो IP है चार IP है उसका पूल बना ले और उसी पूल पर हम अपने सारे सिस्टम जितने भी हमारे लैन के सिस्टम से 50-100 वो उनको mapping करते हुए आगे बढ़े तब आपके दिमाग में यह आएगा कि 100 सिस्टम अगर उन्हीं से आगे बढ़ रहे हैं तो वो वापस अपनी information लेके क्यों आ रहे हैं अपनी information लेके उसी सिस्टम तद कैसे पहुँच पा रहे हैं क्योंकि आपके सिस्टम के उपर ठीके अगर मैं आपसे port की बात करूं तो यहाँ पर कितने port होते हैं एक पोर्ट पर पोर्ट ना कहकर कि हम इसको interface कहते हैं इंटरफेस पर कितने प्रोटोकॉल काम कर रहे होंगे प्रोटोकॉल की लिस्ट क्या है 65536 प्रोटोकॉल हैं ठीके हर का port नंबर अलग है ठीके इंटरफेस प्रोटोकॉल है डिफरेंट port नंबर जितने भी प्रोटोकॉल इंटरफेस पर हैं यानि जो आपके पास लिस्ट है पूरी 65536 प्रोटोकॉल की अफिशियल और अनफिशियल मिलाके उन सब का port नंबर अलग अलग है अब क्या करता है यह जस्ता में ओवर लोड का कमांड चलता है, ओवर लोड के कमांड में ये इट प्राइवेट आईपी मैप विट ये किसके साथ मैप करेगा, पोर्ट नमबर, पहला पोर्ट उसने यूज़ कर लिया प्राइवेट आईपी वन के लिए, दूसरा पोर्ट यूज़ कर लिया प्राइवेट आईपी टू के लिए, तीसरा पोर्ट यूज़ कर लिया प्राइवेट आईपी पोर्ट के लिए तो इस तरह से, उसके पास एक ही पोर्ट के उप पर एवलेबल पोर्स इतने सारे 55536 पोर्ट नंबर्स हैं तो वो यूज कर सकता है लेकिन एक राउटर की कैपेसिटी नहीं होगी कि एक इंटरसेस से इतने सारे सिस्टेम को कॉम्णिकेट करा सके तो उस कंडिशन में क्या होगा कि अगर तो हम यहाँ पर मैप करते हैं जितने भी हमारे प्राइवेट आइपी हैं वो प्राइवेट आइपी पोर्ट पर मैप होने के कारण क्या होता है कि उसी पौर्ट से रिटर्ण आते हैं और उनका मैचिंग हो जाता है इसलिए Net Overload को PAT भी कहा गया है PAT stands for Port Address Translation अब Port Address Translation करने का दो वर्जन है यानि दो तरह से हम कर सकते हैं Net Overload डाट इस हम IP Pool के उपर Overload कर चला दे और दूसरा Interface के उपर Overload चला दे तो मैं इसका Practical आपको दिखाते हूँ पहले हम एक IP Pool बनाएंगे उस IP Pool के उपर Overload से लाएंगे और फिर उसके बाद Interface के उपर Overload से लाएंगे तो पहले वाली Command तो सेम है जैसे मैंने Dynamic Net के अंदर आपको करा रखा है ठीके Enable Conft मैं यहां से पिंग करा के आपको दिखा दूँ कि सारे सिस्टम स्पिंग हो रहे हैं यह 50 002 है यह 10 002 है 10 002 है 10 002 है तो दोनों को यह कॉम्निकेट कर रहा है ठीके अब मैं चाहते हूं कि यह हमारा क्या है यह पुब्लिक नेटवर्क है यह मेरा एक पुब्लिक नेटवर्क है ठीके और यह प्राइवेट नेटवर्क है यह जो हमारा लैंड चल रहा है यह मेरा प्राइवेट नेटवर्क है यहाँ पर जितने भी पीश है अभी तो दो ही कनेक्ट है यहाँ पर मानेज़े पचास सो पीसीज भी हूँ तो आप चाहते हो कि यह सारे जो पीसीज हैं यह हमारे एक पुब्लिक आईपी 100001 पर और 100002 तो मैं सारे आईपी को इन ही दो आईपी पर मैप करना चाहती हूँ मानलो यहाँ पर 8 डस सिस्टम भी मैं कनेक्ट कर दूं यह 50 सिस्टम कनेक्ट कर दूं तो वो 55 सिस्टम मेरे 100001 और 100002 से मैप हो जानी चाहिए तो अब configuration चुरू करते हैं, अभी तक simple IP दे रखा है और router rip कर रखा है, सबसे पहले हम उन दो IP का यहाँ पर क्या बनाएंगे, पूल बनाएंगे जैसे कि हमने dynamic net के अंदर किया था, तो IP net pool, pool का नाम मैंने P1 रख दिया, अब मेरी start IP, क्योंकि pool में हमें 2 IP रख नहीं है, तो मैंने रख दिया 100001, और मानलो last IP, अगर 4 IP होती तो मैं 100001 से ले करके 100004 तक, इस तरह से define कर सकती थी, तो मैंने रखा 2 IP, 100001 start IP और 100002 last IP है, अब इसका net mask रखेंगे, 255.0.0.0, यह हमारा एक pool बन गया, अब private IP का एक access list बनाएंगे, क्योंकि हमें उसे permission देनी है, उसे ही map करना है, तो भी राइट हीर, access list 1, permit, कौन से network को देना है, 10.0.0.0, हमने 10 की IP ले रखी है, private IP, और इसका while card मार, 0.255.255.255, यह हमारी access list बन गई, अब dynamic IP में भी, dynamic net में भी हम क्या करते थे, पूल को private IP के साथ map करते थे, ठीके, वही command चलेगी, बस एक keyword लग जाएगा, IP, net, inside, source, list, हमारे list का number क्या है, हमने दिया access list 1, हमारे list का number है 1, and the pool name is P1, अब यह list 1 को pool 1 से map कर रहा है, बट keyword overload के साथ, overload से इसे पता चल गया कि हमें अपने port addresses पर इसको map करना है, यह देखे, ठीके, अब interface पर in और out लगाएंगे, जैसे static और dynamic किया था, 000 से in हो रहे हैं, और 001 से out हो रहे हैं, तो ठीक ऐसे ही, यहाँ पर भी हम लगा देंगे, interface, serial, 000 से हम in हो रहे हैं, तो ip, net, inside, और interface, serial, 0, 0, 1 से हम क्या हो रहे हैं, out हो रहे हैं, तो it is ip, net, outside, ठीके, अब देखे, हमने pool बनाया है, और pool पर map overload कर दिया है, अब मैं यहाँ से pink करा के दिखा रहे हूं, कि मैं 3 ips को pink करूंगी, I think it is 1005, हम इन 3 ips को यहाँ से 50,002 से जैसे अभी pink कर रहे थे, और सबके लिए जो reply आएगा, वो 100,001 से आएगा, पहला भी 100,001 था, दूसरा भी 100,001 है, और तीसरा भी 100,001 होगा, इसका मतलब जो हमारे interface 100,001 की IP जब तक capacity रखेगी, 100,001 से ही आपको reply दे रही, क्योंकि यह port पर mapping कर रही है, तो इस तरह से आपको यहाँ पर net address translation भी दिखा देते हैं, यहाँ पर डालिए show, IP, net, translation, यह देखे, यह सारे 100,001 से reply आपको दे रहा है, ठीके, 1 को किया, 2 को किया, 5 को किया, सबको ICMP map हो रहा है, ठीके, ICMP पिंक के लिए communication करता है, आउटसाइड लोकल, आउटसाइड ग्लोबल तो हमने 5002 यूज किया है, लेकिन इंसाइड लोकल में 100,001, 100,002, 100,005 को इंसाइड ग्लोबल 100,001 पर map कर दिया गया है, clear है?